स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे vardhman mahaveer खुला विश्वविद्यालय Kota से अगर आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो उसके लिए आपको सत्रीय कार्य बनाना पड़ता है, यानी Assignment file बनानी पड़ती है। तो वो कैसे बनेगी उसके बारे में जानकारी दूंगा और बताऊंगा कि उसके लिए हमें जो क्वेश्चन है वो कहाँ से डाउनलोड करने होंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ रेड वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको V M O U dot A C dot in की जो ऑफिशियल साइट है VMOU की, इस पर जाना होगा। और इस पर जाने के बाद आप देख सकते हो इसका ये होम पेज है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ऊपर आ रहा है स्टूडेंट वन व्यू, इस पर हमें क्लिक करना होगा। तो मैं स्टूडेंट वन व्यू पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये अलग साइट ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा है enter scholar number, date of birth, language और सबमिट करना है। अब स्कॉलर नंबर क्या होता है मैं आपको बता दूं। अगर आपने फर्स्ट टाइम यहाँ पर अप्लाई किया है तो अप्लाई करने के बाद आपके कुछ दिनों बाद मोबाइल पर मैसेज आ जाता है आपके स्कॉलर नंबर का। एडमिशन के जो नंबर होते हैं स्कॉलर नंबर, एडमिशन नंबर तो प्रवेश लेते हैं फॉर्म पे वो अलग होते हैं, लेकिन बाद में स्कॉलर नंबर आ जाता है जो आपकी VMOU की ऑनलाइन आईडी होती है, वो आप यहाँ से देख सकते हो। अगर आपने फॉर्म भरा है और काफ़ी दिन हो गए अभी तक नहीं आया तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं, ये search scholar number by name, लेकिन आपके मैसेज आएगा आ जाएगा, लेकिन टाइम लगता है इसमें, तो टाइम लगने के बाद यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ से आप कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं अपने scholar number, date of birth और लैंग्वेज डालकर सबमिट करूँगा, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे ही आप उस पर सबमिट करेंगे तो सबमिट करने के बाद मैं आपके सामने आपकी सारी जानकारी जो एडमिशन डिटेल है उसका एक पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे कि आपकी जो भी एडमिशन डिटेल के अंदर जो प्रोग्राम यानी जो किस जिस कोर्स में आपने भाग लिया है उस कोर्स का नाम होगा और उसके आगे Assignment लिखकर नीचे डाउनलोड का ऑप्शन होगा, तो आप उस पर क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करेंगे वो फाइल डाउनलोड हो जाएगी और डाउनलोड होने के बाद मैं आपको इसमें दिखा सकता हूँ कि आपको क्या करना होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक पेज है, जैसे यहाँ पर ये बी ए सेकेंड ईयर का दे रखा है, तो आपके जिस वर्ष के होंगे वो इसके अंदर दिखाए जाएंगे। तो आपको कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हो इस तरह का ये पेज होगा, आपको लगाना होगा। और ये लगाने के बाद आपको जो सवाल दे रखे हैं वो पेपर लाने होंगे आपको मार्केट से, और छोटी फाइल आती है वो लानी होगी, उसमें करने होंगे। ये कैसे करते हैं यानी जो किस तरह की फाइल लाते हैं और ये कहाँ जमा करवाना होता है, ये जानकारी अगर आपको देखनी है तो ऊपर आई बटन में भी वीडियो दे रखा है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक दे रखा है। उस वीडियो पे आप क्लिक करके उस से संबंधित सारी जानकारी आप देख सकते हो कि हमें फाइल किस प्रकार बनानी है। और भी VMOU से संबंधित आपके कोई भी सवाल है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।